गुरु भक्ति योगी जी महराज रोज एकजवखत जमे वली दर त्रिजे दिवसे निर्जळा उपवास करे उपवास करीने उनालाना तापमा माथे पोटला लई गामे गाम सास्त्री जी महराज साथे फरे आखो दिवस सिवा करे आथी तेमने सारण गांठ थाई आवी समंत 1903 साल मा राजकोट मा अंग्रेज डॉक्टर एस्पी नौल ने बतावियू तेमने कहियू स्वामी जी तमारे ओपरेशन करावू पडशे आथी सास्त्री जी महराज नी आग्न्या प्रमाने राजकोट होस्पिटल मा हिर्जी भाईये जुदो रूम रखावी योगी जी महराज ने दाखल करया ते वखते सास्त्री जी महराज गोंडल मा दवा करावता हता तेवो पन आगले दिवसे राजकोट आवी गया माक्षर मैनानी कड़ करती टाटमा सास्त्रीजी महाराजे वहला उठी नाय धोई परवारी लिदू माथे पाग मुकी ने जल्दी थी होस्पिटल मा पधार्या सास्त्रीजी महाराज जेवा होस्पिटल मा दाखल थया तेज समये बे सेवको योगी जी महराजने स्ट्रेचर मा सुवाडी ने ओपरेसन थियेटर मा लई जता हता सास्त्री जी महराजने जोईने योगी जी महराज पुलकित थाई गया बे हाथ उचा करीने तेमने सुता सुता प्रणाम करया सास्त्री जी महाराजे तेमने आशिर्वाद आपया योगी जी महाराजने क्लोरोफों आपिने डॉक्टर वये कुषलता पुर्वक ओप्रेसन करियू ओप्रेसन पुरू थायू एटले स्वामी स्रीने स्ट्रेचर मा सुवाडीने तेमना रुम्मा लई गया योगी जी महाराज नी रुम्मा एक टेबल उपर हरी कृष्ण महाराज नी मुर्ती पधरा वेली चारे कोर सव हरी भक्तो निचे बेसी गएला पलंग नी सामे खुर्षी मां सास्त्री जी महाराज बेठा बेठा माला फेरवे बे कल्लाक बाद क्लोरोफोम नी असर उतरी योगी जी महाराज माथू फेरवियू औने आख उगाडी सामे सास्त्री जी महाराज ने मंद मंद हस्ता बेठेला जोया तिमने तरत ज हाथ जोड़या औने पासे बेठेला हरी भक्त ने धिमेथी पुछियू सास्त्रीजी महराजने दूद पायू आह साम्बली सव हरीभक्तो औने अंग्रेज डॉक्टर एस्पिनोल तो आस्चिर्य चकित थाई गया तेमने थायू के आ साधू काई बेभान ना हता आ योगी पुरूर्ष्तो दिव्य समाधीमा होआ जोईये तो ज जागरुत थाता गुरू जीने संभारे कारण के ते वकते गोंडलमा योगी जी महराज सास्त्री जी महराजनी सेवामा हता औने रोज रोज तेमने दवा साथे दूद पाता हता ते अहीं साम्बरी आवियू केवी एकता केवी गुरू भक्ती